Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका वेलकम है, बहुत बहुत वेलकम है। अब यहाँ से हम नीचे से बॉर्डर बना लिया है, हम हमने फंदे डाल लिए हैं। फंदे डालने के बाद हमने बॉर्डर बनाकर कंप्लीट कर लिया है। अब राइट साइड से यहाँ से हम अपना पैटर्न रिपीट करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे बनाना। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो पैटर्न है बहुत ही खूबसूरत बनकर आएगा, बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही इजी, बहुत ही आसान सा है। देखने में जितना ही मुश्किल लग रहा है ना उतना ही आसान है और जितना ही खूबसूरत लग रहा है ना। तो चलिए यहाँ से राइट साइड से हम स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट रो एक फंदा हम ऐसे स्टिच का स्लिप कर लेंगे। एक फंदा स्लिप करने के बाद अब यहाँ से धागा हम अपनी साइड लाएंगे। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, पैटर्न की फर्स्ट रो है। एक फंदा इसे उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। ये जो सिलाई पे हम धागा लपेटेंगे ना, यहाँ पे हमें सिलाई पे धागा तीन बार लपेटना है इस तरह से। देखिए, सिलाई पे धागा हम तीन बार लपेटेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पे तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, तीन फंदा सीधा बनाया। अब फिर ये वाला फंदा भी इसी तरह बनाएंगे, एक फंदा ऐसे दो बार, तीन बार, सॉरी फ्रेंड, तीन बार सिलाई पे धागा लपेट के ऐसे हम तीन बार लपेटेंगे, एक दो तीन, और ऐसे सीधा बुन लेंगे। देखिए अब यही जो हमने रिपीट किया है ना, अब बार बार हम यही रिपीट करेंगे। यहाँ से एक फंदा जो उल्टा बनाया है, एक फंदा उल्टा और पांच फंदों में जो पैटर्न बनाया है, फिर से वही रिपीट करेंगे। छह फंदे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदे में ऐसे सिलाई पे तीन बार धागा लपेटेंगे, तो एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से तीन फंदा सीधा, एक दो तीन, फिर से यहां वही करेंगे। सिलाई पे हम दो बार तीन बार धागा लपेटेंगे इस तरह से, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से हम सिलाई में तीन बार इसको लपेटेंगे थ्रेड को ऐसे, फिर तीन फंदा सीधा, एक, तीन फंदा हम सीधा, तीन फंदा हमने सीधा बनाया। और फिर से एक बार ऐसे सिलाई पे तीन बार धागा लपेटेंगे फ्रेंड्स, ऐसे सीधा हम बना लेंगे इस तरह से।
इस तरह से ना, अब धागा अपनी साइड लाएँगे, एक फंदा ऐसे उल्टा बनाएँगे। अब ये छह छह फंदों में हमारा पैटर्न बनेगा, बहुत ही खूबसूरत बनकर आएगा, बहुत ही प्यारा फ्रेंड्स, बहुत ही ब्यूटीफुल। ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस पैटर्न को। अब एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे। अब ये जो फंदा हमने सिलाई पे तीन बार धागा लपेट के बनाया है ना, इसको ऐसे स्लिप कर लेंगे। ये रॉन्ग साइड से सेकेंड रो है। अब तीन फंदे बीच में सीधा जो है ना, उसको रॉन्ग साइड से हम उल्टा बनाएँगे। दो, तीन, ये फंदा ऐसे स्लिप करेंगे। फिर से हम क्या करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे, धागा अपनी साइड, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे, सॉरी फ्रेंड्स धागा अपनी ही साइड रहेगा। तीन फंदा जो हमने बनाया है ना, उसको हम रॉन्ग साइड से उल्टा ही बनाएँगे। दो, तीन। अब ये फंदा ऐसे स्लिप करेंगे जो हमने सिलाई पे लपेटा हुआ था। अब फिर यहाँ पे धागा पीछे करेंगे, एक फंदा जो उल्टा बनाया था उसको रॉन्ग साइड से सीधा बनाएँगे, धागा अपनी साइड, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदे उल्टा, एक, दो, तीन। ये फंदा लूप्स फिर से हम स्लिप करेंगे और धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, स्टिच को हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। ये हमारी रॉन्ग साइड से सेकेंड रो बनकर कंप्लीट हो गई है। फिर से ध्यान से देखिएगा, राइट साइड से ये हमारी थर्ड रो है राइट साइड से, तो एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से इस फंदे को स्लिप करेंगे और तीन फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे, एक, दो, तीन। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बीच में उल्टा, फिर से धागा पीछे, एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदा हम फिर से सीधा बनाएँगे, एक, दो, तीन। ये फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से धागा पीछे ही रहेगा, तीन फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे। ये फंदा फिर से हम स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा ऐसे उल्टा बनाएँगे। ये हमने तीसरी सिलाई बुनकर कंप्लीट कर लिया। अब फिर रॉन्ग साइड से फोर रो बनाएँगे, चौथी सिलाई, तो एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे और ये जो फंदा हमने स्लिप किया था, लूप हमारा स्लिप है ना, इसको स्लिप ही करेंगे। फिर से तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन। फिर से एक फंदा ये वाला स्लिप करेंगे और धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बीच वाला हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी साइड, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदा ऐसे उल्टा बनाएँगे।
एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे और तीन फंदा ऐसे उल्टा बना लेंगे। दो, तीन, धागा अपनी ही साइड रहेगा, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, स्टिच को हम उल्टा बना लेंगे। ये हमारा राइट साइड से, रॉन्ग साइड से फोर रो कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। अब हम आएँगे फिफ्थ रो पे। ये हमारा पूरा सिक्स रो का पैटर्न है। सिक्स रो वही आप बार बार रिपीट करिएगा, बहुत ही खूबसूरत पैटर्न बनकर आएगा। तो एक फंदा ऐसे फिर से हम स्लिप करेंगे, एक फंदा ऐसे स्लिप करेंगे, धागा अपनी साइड, फिफ्थ रो है, एक फंदा उल्टा, अब धागा पीछे करेंगे। अब ये जो हमने दोनों तरफ से लूप्स बनाए हैं, एक ये लूप्स और एक ये लूप्स, तीन फंदा बीच में छोड़कर, तो इसे हमें ट्विस्ट करना है। तो इसको हम क्या करेंगे, ऐसे तीन फंदों को हम करेंगे, इसको निकाल देंगे राइट वाले इस नीडल में, और फिर इसको भी हम निकाल देंगे इस साइड वाला भी। तो इसको हम ऐसे यहाँ लाएँगे और फिर इन तीनों फंदों को फिर से करेंगे लेफ्ट में, और इस लूप्स को हम लाएँगे आगे से इस तरह डालेंगे। तो इस फंदे को पहले बनाएँगे सीधा, फिर तीनों फंदों को सीधा बना लेंगे ऐसे। अब इस फंदे को भी हम सीधा बनाएँगे, देखिए इसी तरह से हमारा पैटर्न रिपीट होता जाएगा। धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, फिर से हम इसको लूप्स को निकाल देंगे और ये वाला भी लूप्स निकाल देंगे। तो फिर ये वाला तीनों फंदा जो है ना, इसको हम करेंगे राइट नीडल में इस तरह से, और इस लूप्स को हम आगे से उठा लेंगे इसको, और तीनों को फिर से हम राइट लेफ्ट में डालेंगे इस तरह से। तो ये वाला हम आगे से डालेंगे जो इस साइड वाला है ऐसे, फिर आगे का फंदा सीधा बनाएँगे, तीन फंदे फिर से सीधा बनाएँगे, एक फंदा ऐसे सीधा। ये देखिए लूप्स को हम सीधा बना लेंगे, ऐसे हमारा रिपीट होता जाएगा। फिर से धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, फिर से हम इसको निकाल देंगे और इन तीनों फंदों को ऐसे करेंगे राइट नीडल में। तो इस साइड वाला भी निकाल देंगे हम। तो यहाँ वाला जो आगे वाला है ना, इसको पहले लेफ्ट में करेंगे और तीनों फंदों को ऐसे डालेंगे सिलाई में, और इस साइड वाला डालेंगे ऐसे आगे से। तो एक फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे, तीनों फंदों को हम सीधा बना लेंगे ऐसे। फिर इस फंदे को ऐसे सीधा बुनेंगे, एक फंदा जो स्टिच का है इसे उल्टा बनाएँगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक फंदा आप एक्स्ट्रा रखिएगा स्टिच के लिए, तो उसको सीधा बनाइएगा। ये हमारा कंप्लीट हो गया है।
अब यहाँ पे फिफ्थ रो हमने कंप्लीट कर लिया, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे और तीन फंदे उल्टा, पाँच फंदे उल्टा बनाएँगे। दो, तीन, चार, और इसको लेकर ये पाँच फंदे थे ना, पाँच फंदे हमने बना लिए और एक फंदा उल्टा था। अब यहाँ पे धागा पीछे करेंगे, जो फंदा हमारा सीधा बना था ना उसको सीधा ही बनाएँगे। धागा अपनी साइड फिर से पाँच फंदा उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ऐसे सीधा बनाएँगे, फिर से धागा अपनी साइड, पाँच फंदा उल्टा, दो, तीन, चार और ये पाँच, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा स्टिच को उल्टा। अब ये हमने जो आपको बताई है ना सिक्स रो छह सिलाई, तो बस यही छह सिलाई बार बार आपको रिपीट करते जाना है। पैटर्न हमारा ऐसे ही खूबसूरत ब्यूटीफुल सा बनकर आएगा, बहुत ही प्यारा। तो इसको मैंने बनाकर रख लिया दूसरे कलर में भी। यहाँ पे देखिएगा ना, यहाँ पे दो पैटर्न हमारा बना है, तो दोनों पैटर्न कितना खूबसूरत कितना ब्यूटीफुल बनकर आया है। बस यही आपको छह सिलाइयाँ बार बार रिपीट करनी है, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो अगर लास्ट में अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका, तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। एक और वीडियो मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.